यदि इंवर्टर में यह रेड लााइट जल्दा है, तो क्यू जल्दा है? इसका लाइव हम लोग करके देखेंगे और इसका देख रहे हैं, चार्जिंग लाइट जल्दा है, बैटरी चार्ज हो रही है, मेन जल्दा है तो इसको हम एक रूपे के सिक्के से ठीक करेंगे इसके लिए हम एक रूपे का ले लिए हैं और इससे इस बैटरी का धकन को हम खोलेंगे और खोल करके देखेंगे कि इस बैटरी के अंदर में पानी है या नहीं है इसके लिए हाइडो मीटर भी लगा होता है आप हाइडो मीटर पर देख सकते हैं कि जो है बैटरी के अंदर पानी है या नहीं है लेकिन हम लोग खोल करके देखेंगा धकन को कि इसके अंदर पानी है या नहीं है अगर पानी कम रहता है तो उसको पानी को हम लोग डालेंगे बहुत से ऐसे लोग हैं जो बारिस का पानी जो है बैटरी में डाल देते हैं या नल का पानी जो है प्रयोग नहीं करना चाहिए, डिस्टिल वाटर का ही प्रयोग करेंगे, तो अच्छा रहेगा. अब हम बैटरी के सभी धक्कन को खोल लिये हैं, और डिस्टिल वाटर ले करके, बैटरी के सभी सेल में जो है, डिस्टिल वाटर को डालेंगे, इसका सेल जो है, अलग-अलग बना होता है, जो दो वोल्ट का होता है, तो सभी सेल में पाने को हम डालेंगे. इस वीडियो में हम आपको लाइब करके दिखा रहे हैं कि या फोल्ट दूर हो रहा है या नहीं दूर हो रहा है यदि बैटरी में एसीड का प्रयोग कर रहे हैं तो आउसेक्ता अनुसार ही एसीड का प्रयोग करें पहले या जान लें किस बैटरी में एसीड जरूरी है या ज़रूरी है तो यह शीट का प्रियोग करेंगे अन्य था डिस्टिल वाटर का ही हम लोग प्रियोग करेंगे अब हम इसके सबे धकन को कसेंगे और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और अधिक से अधिक इस वीडियो को सेयर कीजिए बैटरी के धक्कन को अच्छी तरह से टाइट कर देंगे क्योंकि यदि धक्कन खुला है तो वह खतरनाक होता है कभी भी धक्कन को अच्छी तरह ही टाइट करेंगे आप यह देख रहे हैं कि इस बैटरी के धकन को किस तरह से हम कस रहे हैं इसको अच्छी तरह से कस दें बहुत से लोग यह बताते हैं कि जहां हाइड्रोमेटर लगा हुआ है उस धकन को खोल करके और डिस्टिल वाटर का प्रयोग करेंगे लेकिन यदि आप नहीं खोल सकते हैं चुकि हाइड्रोमेटर सिशे का बना है तो यह फूट सकता है तो आप यह दकन को खोल करके पानी डाल सकते हैं अब आप देख सकते हैं कि अभी भी यह लाइट जल रहा है लेकिन आप देख सकते हैं यह लाइट बूझ गया तो इस तरह का fault यदि आ रहा है तो यहां हम समझ लेंगे कि बैटरी में जो है पानी की कमी है और उस पानी को हम डाल देंगे जिससे यहां हमारा fault जो है दूर हो जाएगा यहां hydrometer यदि पानी की कमी है तो यहां नीचे चला जाता है तो हम समझ लेंगे कि बैटरी में पानी क की कमी है